हेलो गाइज, तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। चलिए मैं हूं रवि, स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल technical Din Rat में। गाइज आज का टॉपिक लेकर आए हैं, क्या bande Bharat का train ticket book कोई भी यात्री कर सकता है या नहीं, और कर सकता है तो कैसे करेगा, करने का क्या नियम होता है bande Bharat का, आइए आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो सबसे पहले हम लोग को क्या काम करना है, यहाँ पे IRCTC एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद थोड़ा सा प्रोसेस होगा, प्रोसेस तक का वेट कर लेंगे। चलिए तो वीडियो में आगे बढ़ता हूँ। आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। मैं अपने चैनल पे इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमेशा लेकर आते रहता हूँ। देन उसके बाद देखिए ओपन कर लेने के बाद हम लोग को सिंपली क्या काम करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। अपना पिन इंटर करके लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन हो जाने के बाद देखिए इस तरह का इंटरफेस निकल के आ जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे train पे क्लिक करेंगे। train पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे बुक ticket पे क्लिक करेंगे। गाइस बुक ticket पे क्लिक कर देने के बाद देखिए मैं यहाँ पे फ्रॉम पे क्लिक करता हूँ। फ्रॉम पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे देखिए कहाँ से आपको जाना है, उस स्टेशन का नाम यहाँ पे फिल कर लेंगे। चलिए मुझे आसनसोल से जाना है, मैं आसनसोल यहाँ पे लिख लिया और टू में आएंगे, टू पे क्लिक करेंगे। टू पे क्लिक कर देने के बाद कहाँ आपको जाना है, चलिए मुझे पटना जाना है तो मैं पटना पे क्लिक कर लेता हूँ। पटना यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्लास, यहाँ पे क्लास क्या है, यहाँ पे कोई क्लास में कोई यहाँ पे चूज नहीं करना है, अभी रहने देना है, अभी नहीं क्लास का चूज करना है, हम लोग आगे चूज करेंगे, ticket book करने के टाइम चूज करेंगे। उसके बाद कोटा, कोटा में भी कुछ नहीं करना है, सिंपली हम लोग को छोड़ देना है सीधा और सीधा हम लोग को डेट पे आ जाना है, किस डेट में बुक करेंगे। आज देखिए सात तारीख है, लेकिन मुझे ग्यारह तारीख को बुक करना है। चलिए ग्यारह तारीख को डेट में हम सेलेक्ट कर लिए हैं। सेलेक्ट कर लेने के बाद देखिए यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं। ओके पे क्लिक कर देने के बाद इस तरह का इंटरफेस निकल के आता है और सिंपली हम लोग को सर्च train पे क्लिक कर देना है। सर्च train पे जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए सबसे पहले ही bande Bharat एक्सप्रेस आ गया, bande Bharat एक्सप्रेस। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे क्या है, यात्री अपने सुविधा के लिए train में जनरल ticket, स्लीपर ticket या फिर एसी डब्बे में ticket book करते हैं। सीसी कोच, ईसी कोच को लेकर अधिकांश लोग कंफ्यूज रहते हैं। अब देखिए यहाँ पे आता है क्या, bande Bharat एक्सप्रेस में सिर्फ सीसी कोच होता है और ईसी कोच होता है, इसको लेकर काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो देखिए मैं इस, इसको थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि अब सीसी कोच क्या है और ईसी कोच क्या है। सबसे पहले सीसी कोच का क्या है कि ये एसी वाला होता है। गाइज bande Bharat जो train है वो पूरा फुल एसी है, सभी डब्बे में एसी रहता है, सीसी कोच हो या फिर ईसी कोच हो। अब सीसी कोच क्या है कि चेयर कार है और ईसी कोच क्या है, एग्जीक्यूटिव क्लास होता है। सीसी फोर चेयर कार और EC four executive class. Guys यहाँ पे एग्जीक्यूटिव क्लास क्यों है और यहाँ पे सीसी क्या है, अब दोनों का डिफरेंस क्या है, क्या डिफरेंस है मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। वीडियो पे एंड तक बने रहेंगे, वीडियो को स्किप करके ना देखेंगे। सबसे पहले मैं बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे सीसी पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। सीसी पे क्लिक कर देने के बाद देखिए यहाँ पे चेयर कार पे मैं क्लिक किया हूँ और उसके बाद देखिए यहाँ पे सात सीट अभी भी अवेलेबल है।
गाइज यहाँ पे अभी भी सात सीट अवेलेबल है। तो सिंपली हम लोग को क्या काम करना है कि यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद देखिए ऑटोमेटिक हम लोग को इस तरह का इंटरफेस निकल के आता है और हम लोग पैसेंजर डिटेल्स पे क्लिक कर देंगे। पैसेंजर डिटेल्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए थोड़ा सा प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग होगा, प्रोसेसिंग का वेट कर लेंगे। वेट कर लेने के बाद देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस निकल के आ जाएगा, इस तरह का इंटरफेस निकल के आ जाएगा। देखिए अब यहाँ देखिए यहाँ से आप देख लेंगे सभी कुछ, आ, आपका वोटिंग पॉइंट यानी सोर्स स्टेशन और डेस्टिनेशन स्टेशन, मतलब पटना, आसनसोल से मैं पटना जाऊंगा, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ। उसके बाद देखिए चार घंटा चौवालीस मिनट टाइम लग रहा है। अब यहाँ पे देखिए AC chair car CC CC quota है, सीसी कोच में है और यहाँ पे जनरल क्लास का है। गाइज यहाँ पे एक बात है कि यहाँ पे bande Bharat में कोई स्लीपर और कोई एसी कोई जनरल नहीं होता है, सभी डब्बा जनरल ही होता है। उसके बाद क्या काम करना है, हम लोग को सीधा और सीधा ऐड न्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ से पैसेंजर डिटेल्स को ऐड कर लेना है। यहाँ पे आप अपना नाम लिख देंगे। नाम लिख देने के बाद देखिए यहाँ पे नाम लिखेंगे और सेकंड में यहाँ पे एज लिख लेंगे। एज लिख लेने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। चलिए मैं मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए नेशनलिटी यहाँ पे इंडियन है तो इंडियन रहने देते हैं, यहाँ पे इंडिया ऑटोमेटिक है। उसके बाद देखिए बर्थ प्रीफरेंस, बर्थ प्रीफरेंस पे क्लिक करते हैं तो देखिए जनरल train में अगर हम लोग करते थे तो यहाँ पे side, lower side, upper, upper lower, middle यहाँ पे आता था। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक ही साइड का है। यहाँ पे एक विंडो साइड का कर सकते हैं या फिर कोई नो प्रीफरेंस पे। तो हम अगर विंडो साइड का सीट लेना चाहते हैं विंडो साइड पे सिंपली कर दिए हैं। विंडो साइड पे सिंपली क्लिक कर देने के बाद देखिए यहाँ पे विंडो साइड सेलेक्ट हो गया है। उसके बाद देखिए मील प्रेफरेंस, यहाँ पे देखिए अगर आप खाना मंगाना चाहते हैं, खाना चाहते हैं, वहाँ पे जो फूड आता है वो फूड लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक कर लेने के बाद देखिए यहाँ पे वेज लेना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, नॉन वेज लेना चाहते हैं यहाँ पे क्लिक करेंगे, अगर खाना नहीं लेना चाहते हैं तो नो फूड पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं खाना नहीं लेना चाहता हूँ, मैं नो फूड पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद क्लिक कर देने के बाद सिंपली हम लोग को क्या काम करना है, ऐड पैसेंजर पे क्लिक कर देना है। ऐड पैसेंजर पे जैसे ही क्लिक करेंगे इस कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद हम लोग को सिंपली स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद देखिए यहाँ पे अपना अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल कर देंगे, ईमेल आईडी फिल कर देंगे। उसके बाद देखिए अदर प्रीफरेंस, अदर प्रीफरेंस यहाँ पे क्या है, consider for auto upgradation. Guys अगर आप वेटिंग में ticket करेंगे तो कंसीडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज कुछ नहीं करेंगे। यहाँ पे देखिए स्क्रॉल डाउन और करेंगे, स्क्रॉल डाउन और करने के बाद देखिए यहाँ पे पेमेंट मोड है, पेमेंट मोड सेलेक्ट कर लेंगे, कैसे पेमेंट करना चाहते हैं आप। तो देखिए यहाँ पे पे थ्रू भीम यूपीआई, अगर यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। अगर आप debit card, credit card, net banking के द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। चलिए तो मैं यूपीआई से पेमेंट करना चाहता हूं तो यहाँ पे क्लिक कर लिया हूं। उसके बाद देखिए ट्रैवल इंश्योरेंस है, ट्रैवल इंश्योरेंस पे एस पे क्लिक कर लेंगे, ट्रैवल इंश्योरेंस जरूरी होता है गाइज। उसके बाद देखिए रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस निकल के आ जाएगा। यहाँ पे नॉट इंटरेस्टेड पे क्लिक कर देंगे। नॉट इंटरेस्टेड पे क्लिक कर देने के बाद देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस निकल के आ जाएगा, bande Bharat एक्सप्रेस। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, हम लोग अच्छे से चेक कर लेंगे, अपना मोबाइल नंबर चेक कर लेंगे, सारा कुछ चेक कर लेंगे, अपना नाम चेक कर लेंगे, सभी कुछ चेक कर लेने के बाद देखिए ये जो कैप्चा आपको एक दिखाई दे रहा है उस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर लेंगे। हम लोग को सिंपली प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड टू पे पे जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या काम करना है, देखिए एस पे क्लिक करना है। एस पे क्लिक कर देने के बाद देखिए आप यहाँ से पेमेंट करेंगे। पेमेंट जिस टाइप से करना है, अब यहाँ पे देखिए भीम यूपीआई से करना है। देखिए मल्टीपल ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करेंगे, मल्टीपल ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए भीम यूपीआई पे करेंगे, भीम यूपीआई पे आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कुछ इस टाइप का जैसे आप पेमेंट करना चाहते हैं वैसे पेमेंट कर लेंगे। चलिए उसके बाद मैं बताता हूँ कुछ और इसके बारे में बताता हूँ। यहाँ से मैं सबसे पहले बैक हो जाता हूँ। बैक हो जाने के बाद मैं बता रहा हूँ गाइज, यहाँ पे मैं एक बात बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे देखिए गाइज सीसी पे क्लिक किया, सीसी पे जैसे मैं क्लिक किया था तो यहाँ पे यहाँ पे दिखा दे रहा था, इसका अमाउंट दिखा दे रहा था, इसका चार्ज दिखा दे रहा था ग्यारह सौ बीस रुपया। लेकिन इसी पे जैसे ही क्लिक करते हैं देखिए वहाँ से वहाँ पे ग्यारह सौ बीस दिखा रहा था, यहाँ पे उन्नीस सौ पचासी दिखा रहा है। यहाँ पे उन्नीस सौ पचासी क्यों? सीसी कोच में अगर ट्रैवल करेंगे तो ग्यारह सौ बीस और इसी कोच में ट्रेवल करेंगे तो उन्नीस सौ पचासी। अब देखिए मैं बता दे, दे रहा हूँ सीसी कोच का और ईसी कोच का। सीसी कोच में क्या है कि सीसी कोच में थ्री बाई टू का सीट रहता है और थोड़ा स्पेस कम होता है, आ, स्पेस कम होता है। और अब ईसी कोच की बात कर ले तो ईसी कोच देखिए कुछ इस टाइप का रहता है और सीसी कोच कुछ इस टाइप का रहता है। सबसे पहले बोले तो दोनों का सीट में डिफरेंस आ जाता है।
सीसी कोच से ज़्यादा एग्जीक्यूटिव क्लास कोच ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। उसकी सीट जो होती है घूमती है और ज़्यादा लग्जरी होती है, ज़्यादा कंफर्टेबल होती है, आरामदायक ज़्यादा लगता है और केबिन बना हुआ रहता है।
अब मैं बात कर लेता हूं कि आखिर इसका ticket कम लोग क्यों करते हैं। इसका ticket इसलिए कम लोग लोग कम करते हैं क्योंकि देखिए यहाँ पे अब bande Bharat में ticket कर रहे हैं सीसी में, सीसी में जो इसका सबसे कम चार्ज का ticket है वो कर रहे हैं तो ग्यारह सौ बीस रुपया लग रहा है। यहाँ पे देखिए कुंभ एक्सप्रेस है, सेम ट्रैवल कर, करवा रही है। देखिए यहाँ पे चार घंटा चौवालीस मिनट में पटना पहुँचा रही है, ये पाँच घंटा ग्यारह मिनट में पटना पहुँचा रही है। अब यहाँ पे स्लीपर का इसका ticket देख लेते हैं तो स्लीपर में दो सौ पचपन रुपया ओनली ले रहा है। लेकिन क्या है गाइज, यहाँ पे देखिए फिफ्टी वेटिंग लिस्ट है, वहाँ पे क्या है कन्फर्म सीट है। तो क्या है उसमें कन्फर्म सीट होता है इसलिए क्योंकि उसमें पैसा ज़्यादा लगता है, चार्ज ज़्यादा लगता है, इसलिए लोग उसमें कम यात्रा करते हैं, कम ट्रैवल करते हैं, ज़्यादातर लोग इससे जाना पसंद करते हैं। तो अगर आपको कभी इमरजेंसी होता है तो आप bande Bharat में आप यात्रा कर सकते हैं। उसके बाद देखिए एक चीज़ और मैं बता दे रहा हूँ कि क्या इसमें कोई कोटा होता है, लेडीज कोटा या फिर सीनियर सिटीजन का कोटा? तो नहीं, इसमें कोई कोटा नहीं होता है। bande Bharat train में कोई कोटा नहीं होता है, senior citizen quota, ladies quota कुछ नहीं होता है, इसमें जनरल होता है सब। bande Bharat में ticket करना क्या सही रहेगा या नहीं गाइस, तो अपने अकॉर्डिंग आप देख लेंगे। आप अगर कंफर्टेबल हैं इतने पैसे देने में तो आपको बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि इसमें सीट जो होता है बहुत लग्जरी सीट होता है।
उसके बाद ticket का बात रहा गाइस, तो इसमें कोई भी ticket कर सकता है, सभी यात्री ticket कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
देखिए ticket को पेमेंट करने के लिए देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस निकल के आ जाएगा। या मल्टीपल ऑप्शन यहाँ पे आता है, मल्टीपल ऑप्शन से क्लिक कर सकते हैं आप। देखिए मल्टीपल ऑप्शन में यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद सीधा पे पे क्लिक करेंगे। पे पे क्लिक कर देने के बाद देखिए थोड़ा सा प्रोसेस होगा, प्रोसेस तक का वेट कर लेंगे। Then उसके बाद इस तरह का कुछ इंटरफेस निकल के आ जाता है। आप चाहें तो यहाँ पे अपना जो बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, जिस नंबर से यूपीआई बनाया हुए हैं, यहाँ पे एंटर करेंगे और प्रोसीड सिक्योरली पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी फिल करने के बाद आपका ticket book हो जाएगा। नहीं तो फिर आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे कोई भी ऐप से आप ticket कर सकते हैं।
तो गाइस bande Bharat में अभी आप देखें सीसी कोच में आपको ग्यारह सौ बीस रुपया का चार्ज लग रहा था, उसमें खाना इंक्लूड रहता है, आपको खाना भी मिलेगा। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि आपका लाइक शेयर कमेंट हमें मोटिवेट करता है इस तरह का वीडियो बनाने पर। Thank you, धन्यवाद।